आप सभी का इन्वेक ने आप हूँ आपके साथ परागुपता शुरुबात करेंगे बलेश्टिन की बड़ी खबर के साथ काटे की टक्कर है बड़ी जानकारी इस पक्ता अपुवदा दें पांचवे चरण के लिए चुनाप प्रचार का शोर ठम चुका है पांचवे चरण में बारे सलों की एकसर सीटों पर भोटिंग होनी है सताइस परवरी को पांचवे चरण के लिए वत्वदान होना है तो अब साथ तीन डेपोर्टर जुड़ गए हैं ग्राउंड जीदें से अपडेट पहुँचानी के लिए सबसे पहले हम रुक करेंगे प्रियाग राज का जापर संदीप हमार साथ मौझूद है संदीप क्या को जानकारी है चुना प्रचार का शोर थम चुका है और अब सिधा वोटिंग की तैयारी चल रही है दो कि देंगे पांचे दरव जाता है इसका आज की अज़टी दिखा जार का और इस आज नवी पांचे जार तक इस प्रेश्म का दावरा था जारा था ता काहुला गारिके यहां पहुते हैं इस पुरी तरीकार खुछार है और अब सतनाई सारी तो इसकी किसमत पर उपक्रीडान होते हैं प्रिशासन कर रहा है जी परागजी हम दर्शकों को बता दें जिस तरीके से गोंडा में आज स्वाम को त्थे बजे के बाद प्रचार सम गया है उसके बाद जिले की साथ बिजान सबस्थ शेत्रों में जो प्रत्यासी है उनके भागे का प्रसला आने वाली 27 तारिकों होगा सबी प्रत्यासियों लेज आखरी दिन पूड़े जोर और तोर लगा के उनों प्रचार प्रसार किया जिसे की वो आम जन्ता का सहीव पांग सके और जन्ता उनको किस तरीके से मदद करती है तो आने वाला समय बतायगा गुंडा क्रीजा कि वे नियुंत कर देट क्या तो प्रहईम बächstतल तु उसाथ जगह पर में बीटे कोछे transmit को प्राइम रहार फढंतेTube सऺज़ें है थानु फ्रहम पर दाम झर्भा के Kabul ह scheint था को पर भूली युु अठीज़ जन्ता से सहयोग मानते दिख्या और लोगों ने ये पुशित की कि जन्ता को अप्ते पक्षम के स्टाटब लगा दिया है अब ये तवाने बताएगा कि 27 तारीकों के भागता फैसलाओं को जन्ता की तो ने बताएगा अब शेपते के बाद प्रशासत के करी शुरुच्छा बने रही है आप अंड्राग को आपके पास तोटेंगे मितलेश पाठक हिस्पक तमरसा श्रावस्ती से जुरुच्छा है मितलेश आपके पीचे मुझे रोशनी नजर आ रही है लगता है बाजार में खड़ी है मार्केट में खड़ी है कैसा रंग है इस वक्त श्रावस्ती का परागी बताना चाहूंगा 27 तारीकों स्रावस्ती में मद्दान होना है जिसको लेकर पूरी तैयारिया कर ली गई है अब इसके बाद अगर कोई प्रत्यासी या कोई उनके समथक प्रत्यासार करते पाये जाते हैं तो उनके खिलाफ सक्षे सक कारवाही की जाएगी परत्यासी में पूरी तैयारियां पूरी कर ली गई है यहांपर अगर पत्यासी की बात करेंगे तो दोनों बिढ़ान सभाव में 13 प्रत्यासी मैडन में है संधीप तिवारी आप यह बताई कि संगम रगरी में इस वक्त लोगों का मज़ाज क्या है क्या मुद्दों को लेकर जनता वूट करेगी और किन मुद्दों को लेकर उत्सा जनता के अंदर है? जनता लगादार उत्सा जाएगा वो उसी के पक्त जाएगा जिन में इस समझाने की पूरी कोजिशित कर रही है? बताने की पूरी कोजिशित कर रही है? अब ये देखना है कि जनता किसकी किस्मत को इस से बद करती है सीट में और किसकी किस्मत को बद करती है अरने है? परागे दरस्थकों को बता दें जिस तरीके से गोंडा सदर सीट की बात करें तो वहाँ पर पूर्व मंत्री है जो बिनोत कुमारूध पण्डीय सिंग के बेटे हैं सूरा सिंग् आच दोनों लोगों यह क데 आद ही अट कहो हुऊ करकर दो करने की खुशिस कि ए तो ही न है जंथा सारी टेखे और जंदर इन शीदो के लिड़ें पारोन देन जो और मिन कोई यह एसा था यहा ह tribun है जब मेरे घर डिन सकत्र आभरो Australia कि लोग को दाशन दे रही है तो कहीं नहीं कि लोग मरहम लगाने का सरकार कोशिश कर दें लेकिन आने वाश यह बताए कि यहां कि प्रकाशी के जीत होगी है कि लोग में प्रकाशी के सामने जो बागी होकर राम पताथ पिंग है वो कांग्रेस के चनौ लड़ा है जहां पर पहली इक्तोती है जहां कांग्रेस लड़ती हुई दिख रही है तो वहाँ भाटपा और कांग्रेस के भी सीथे चक्तर हो रही है ऐसे तरब गंची बात करें तो जो बजुदा बिखायक है प्रेम राड़ पांडे वही सफ़ा से पूर में बद रहे राम पहजन चौवे चौप को पूर काशी राम को बद करते हैं और जिस तरीके से वो कह यहां योगे साथ सिंग जो पूर मंत्री बेसी सिक्षा मंत्री से उनकी सांगदाव पर है वो माजबादी पाटि से चुनाव लड़न है उनके सामने एक लाक्रमूख है के पति है जो अजे सिंग को प्रकासी बनाए गया है वो बाटी के टकर देते हुए नजरा है आज उन मत्री ने कई जगार पर सफा करके जन्ता कोट बनाने की कोशिक्षित कि पाने वाला समय बताया का इस तरीके से यहां पर स्क्रासी इत्वितों गिया और इसकिहार की फ्रामूख है श्रावस्ति की सीटों का समीकरण क्या कुछ कह रहा है क्यूंकि ये बहुत जादा जरूर ये मत्लेश आप इसको समझाएं लोगों की मुद्दे बहुत एहम है सीटों पर जो प्रत्याशी उत्रे हैं वो बहुत ज़्यादा एहम है किसने किस तरीके के वादे किये हैं और जरनता का रूकर इस बार क्या कुछ है बिल्कुल बताना चाहूंगा लगातार प्रत्यासियों की तरफ से वादे किये जा रहे हैं कोई विकास का दावा कर रहा है तो कोई यहाँ पर रोज़गार लाने की बात कर रहा है अगर बात की जाए तो स्रावश्टी तराई का जिला है जो इंडो नेपार सीमा पर इस्क कमाने के लिए तो कहीं न कहीं रोजी रोजगार का भी एक सबसे बड़ा मुद्दा है उसके साथ साथ अगर सिच्छा की बात की जा तो सिच्छा के लिए भी कोई सम्चित ब्यौस्था नहीं है जिसको लेकर भी इस बार प्रभाविक जिला है हर साल यहां पर बाढ़ाती है बीचों बीच लातनी नदी बहती है जो यहां पर तहस नहस बचाती है विश्मेव तीन जो साल में होते हैं किसानों के बराबाट चले जाते है इस तुछर्वान लोगों के खरच रह जाते हैं जो खेती होती है खेती का साथा भादय किये हैं अब देखना तो यह होगा कि भाजपा की बात की जाए